Hello everyone, welcome to my channel. देखिए आज जो मैं आपके लिए तोरण लेके आई हूँ वो इतने इतने से टुकड़े बच जाते हैं ना, मैं सिर्फ उनसे बना रही हूँ। जैसे हम कुछ भी बनाते रहते हैं तो हमारे पास है ना छोटे छोटे ये ना इस तरह के टुकड़े बच जाते हैं, तो इनसे ही मैं आपको इतनी आसान तोरण बनाना बताऊँगी कि मुझे नहीं लगता कि इतनी आसान तोरण आपको पहले कभी है ना देखी होगी। क्योंकि इसमें क्या है कि जो ये हमारी तोरण है ये बहुत ही मतलब कम टाइम में और बहुत आसानी से बन जाती है। तो चलिए जो ये हमारे पास छोटे छोटे टुकड़े हैं इन्हीं से हम है ना तोरण बनाते हैं। और इसमें हमारी जो pink वाली ऊन है ये थोड़ी सी ज़्यादा लगी है और सारी ऊन है ना हमने है ना नॉर्मल है ना बस इतने छोटे छोटे से टुकड़ों में ही बन गई है। और हाँ, अगर आपको ये पसंद आ जाए तो प्लीज़ लाइक कर देना, आप लाइक करना भूल जाते हैं, और सब्सक्राइब कर लेना अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, और बेल आइकन प्रेस कर देना जिस इस तरह की ही वीडियो आपको और भी मिलती रहेंगी। तो जो ये pink वाली ऊन है ये थोड़ी सी इतनी नहीं लगी है, ये तो मेरे पास बहुत सारी बच गई थी, लेकिन ये उन सबसे थोड़ी सी ज़्यादा लगी है। अप्रोक्स ये 10 ग्राम से भी कम लगी होगी इसमें। तो आपको मैं ये बनाना शुरू करती हूँ। उसके लिए हम क्या करेंगे, देखिए पहले ये पांच चैन ले लेंगे इस तरह से। हम ये पांच चैन लेने के बाद ये देखिए इस तरह से है ना फंदे को लेंगे और ये लास्ट वाली जो चेन है उसमें डाल के ऐसे फंदे को हम खींच लेंगे, फिर दोबारा डालेंगे, फिर खींच लेंगे, ये तीन बार और ये चार बार और ये लास्ट में हम पांच बार। तो पांच बार ये फंदे को एक ले लेंगे और एक साथ इस तरह से निकाल देंगे। फिर एक चैन लेंगे और फिर से हम इसी चैन में डालते हुए एक बार फंदे के ऊपर लिया, दो बार क्रोशे के ऊपर लिया, ये तीन बार और ये चार और ये पाँच। तो ये पांच बार हमने क्रोशे के ऊपर ले लिया और सबको एक साथ इस तरह से निकाल दिया। तो ये देखिए दो पफ बन गए और इनके बीच में हमने एक चैन बनाई है। अब हम क्या करेंगे, एक दो तीन चार, चार चैन लेंगे और चार चैन लेने के बाद देखिए ये जो बीच वाली चैन है ना यहाँ पे, इसके बीच में डाल के हम एक बार फंदे को ऐसे खींच के क्रोशे के ऊपर लेंगे, दो बार, ये तीन और ये चार, ये पाँच, पाँच हो गए। अब हम इन सबको एक साथ इस तरह से निकाल देंगे। फिर हम एक चैन लेंगे और इसी में डालते हुए एक और पफ इसी तरह से पांच बार फंदे को क्रोशे के ऊपर हम ले लेंगे। तो ये इतनी आसान है ना कि इसी तरह से ना हम करते हुए है ना जितनी भी लंबा हमें है ना तोरण बनानी है वो हम अपने गेट से या हमें जहाँ पे लगानी है वहाँ से नाप लेंगे और उतनी ही लंबी हम इसी तरह से बनाते जाएंगे। देखिए ये पांच पांच बार हम फंदे क्रोशे के ऊपर लेंगे और जैसे ये दोनों बनाई हैं ऐसे ही ऊपर बनाते जाएंगे। तो ये मैं पूरी लंबी बना के फिर मैं आपको दिखाती हूँ कि ये है ना किस तरह से बनानी है।
तो ये देखिए इस तरह से है ना मैंने पूरी लंबी बना ली है। मेरे यहाँ थोड़ी आवाज़ ज़्यादा हो रही है आज, हमारे उधर है ना बाहर काम चल रहा है इसलिए। तो चलिए इस तरह से है ना हम जितनी लंबी हमें चाहिए उतनी लंबी हम इसे बना लेंगे। तो ये आप अपने है ना दरवाजे से या जहाँ से भी आपको जितनी लंबी बनानी है उतनी नाप लेना। अब हम यहाँ पे देखिए इस तरह से एक चैन लेंगे और ये यहाँ पे उनको कट कर देंगे। तो ये हमारी देखिए पूरी बन के है ना तैयार हो गई है इस तरह से। ये मैंने ना अपने गेट से नाप के बनाई थी तो उतनी ही बनाई है। अब हम क्या करेंगे, जो ये हमारे पहले वाले पफ है ना दोनों, ये देखिए अब मैं इसमें ना ग्रीन कलर की ऊन जॉइंट करूँगी, तो ये हम यहाँ पे नहीं करूँगी, यहाँ पे नहीं, हमें इसे ना यहाँ से शुरू करना है। जो हम ये पफ छोड़ेंगे ना तो ये हमें ना साइड में है ना, जो हम इसे टांगते हैं, टांगने के लिए ना हम इन्हें छोड़ेंगे। तो इस तरह से हम इसे ना इसे इस तरह से हमने यहाँ पे ये जॉइंट कर ली और हमें ना यहाँ पे पांच चैन ले ली है। पांच चैन लेके देखिए ये जो ये कोना था ना जहाँ पे हमने ना ये बनाया था, देखिए ये आपको दिखाई देगा इधर, ये जो हमारा पफ जहाँ पे ख़त्म हुआ था वहाँ पे डाल के हम इसे सिंपल क्रोशिया से जॉइंट कर लेंगे। फिर हम यहाँ पे ना पांच चैन लेंगे और पांच चैन लेके हम ये इसके आगे वाले में इस तरह से जॉइंट कर देंगे। ये देखिए इस तरह से। तो ये जैसे हमने ना ये जॉइंट किया है ना, देखिए पांच चैन ली और इसके आगे वाले पफ के कोने पे जॉइंट कर दिया। ऐसे ही हमें ना ये पूरी है ना लाइन में बना लेंगे सेम तरीके से। देखिए पांच पांच चैन लेनी है और इसे जॉइंट करना है। तो ये देखिए है ना आसान, ये इतने से ही हमें ना पूरे में कर लेंगे और पूरे में करके फिर मैं आपको दिखा रही हूँ। देखिए ये हमारे पूरे में मैंने ना इस तरह से पांच पांच चैन लेके ये बना लिया है एक साइड में। अब हम इसे ना ये देखिए मैंने कोना इसका भी एक छोड़ दिया है पफ। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, इसे इस तरह से पलटेंगे और एक दो, ये देखिए दो चैन ली और ये इसके बीच में डाल के सिंपल क्रोशिया से इसे जॉइंट कर दिया इस तरह से। अब हम यहाँ पे है ना एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात चैन हमने ली और नीचे से हमें ना तीन चैन छोड़ के, यानी कि ऊपर से फोर्थ वाली चैन में डाल के इस तरह से डाल के और इसे सिंपली जॉइंट कर देंगे। ये हमारा एक छोटा सा कंगूरा बन जाएगा। फिर से तीन चैन लेंगे और ये जो आगे वाली चैन है ना इसमें डाल के इसे सिंपल क्रोशिया से जॉइंट कर लेंगे। अब हम यहाँ पे है ना फिर से दो चैन लेंगे। ये देखिए दो चैन हो गई और इसकी आगे वाली जो ये चैन है इसमें डाल के सिंपल क्रोशिया से जॉइंट कर दिया हमने। देखिए सिंपल क्रोशिया बना लिया। उसके बाद में हम यहाँ पे है ना फिर से है ना सात चैन लेंगे। देखिए दो बन गई हैं सॉरी, दो चैन लेंगे और एक डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर एक चैन लेंगे, फिर एक और डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर से एक चैन लेंगे, एक और डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक चैन लेंगे और एक और डबल क्रोशिया, यानी कि टोटल हमने यहाँ पे ना चार डबल क्रोशिया बनाने हैं। एक मिनट, मेरी ये ऊन टूट गई है, मैं इसे लगा देती हूँ। देखिए चार हमने ना डबल क्रोशिया बना लिए, फिर दो चैन ली और ये सिंपल क्रोशिया से इस तरह से यहीं पे डाल के इसे हम कर दिया। तो देखिए ये हमारा इस तरह का बन गया। अब हम यहाँ पे एक दो, दो चैन लेंगे और इसके आगे वाली चैन में डाल के हम इसे सिंपल क्रोशिया बना देंगे। ये देखिए ये हमारा इस तरह का बना और ये इस तरह से बना। अब हम यहाँ पे ना फिर से सात चैन लेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात चैन लेके ऊपर से है ना हम फोर्थ वाली चैन में डाल के एक कंगूरा बना लेंगे इस तरह से। अब हम यहाँ पे एक दो तीन, तीन चैन लेंगे और ये जो हमारी आगे वाली चैन है इसमें ना सिंपल क्रोशिया बना देंगे। ये देखिए जैसे हमने ये इधर बनाया था सेम ऐसे ही बनाया है। अब हम यहाँ पे एक दो, दो चैन लेंगे और इसके आगे वाली चैन में डाल के इस तरह से सिंपल क्रोशिया बना देंगे। अब हम यहाँ पे ना जैसे हमने ये बीच में चार डबल क्रोशिया बनाए थे वो हम बनाएंगे। तो उसके लिए एक दो, दो चैन बनाई और यहीं पे डाल के एक डबल क्रोशिया बनाया, फिर एक चैन ली, एक डबल क्रोशिया बनाया, सॉरी दूसरा डबल क्रोशिया बनाया, एक चैन ली, तीसरा डबल क्रोशिया बनाया, एक चैन ली और ये चौथा डबल क्रोशिया बना दिया। तो ये देखिए इस तरह से बन गए। अब हम यहाँ पे फिर से दो चैन लेंगे और ये सिंपल क्रोशिया से यहाँ पे इस तरह से डाल देंगे। तो ये देखिए ये हमारा है ना इस तरह से बन गया। फिर हम यहाँ पे दो चैन लेंगे और आगे वाली चैन में सिंपल क्रोशिया बना देंगे इस तरह से। तो जैसे हमने ये बनाया है ना, एक बार ये लटकन और एक बार ये इस तरह से बनाते हुए हम है ना यहाँ पे पूरा बना लेंगे। देखिए सात चैन हो गई, ये फोर्थ वाली चैन में डाला, इसे यहाँ पे कंगूरा बना दिया, फिर तीन चैन ली और इसके आगे वाली चैन में डाल के इसे जॉइंट कर दिया। तो इसी तरह से एक में हम ये चार डबल क्रोशिया बनाएंगे और एक में ये ना जो हम चैन से बना रहे हैं वो कंगूरा बनाएंगे। तो इसी तरह से है ना हम पूरे में बना लेंगे। यहाँ तक पूरा कंप्लीट करके फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए ये हमने चार डबल क्रोशिया और एक कंगूरे, एक तरफ कंगूरा इस तरह से बना के हमने पूरा कंप्लीट कर लिया। अब हम यहाँ कोने पे आ गए और यहाँ पे इस तरह से एक चैन लेके इसे कट कर देंगे। अब हम तो ये देखिए, ये हमारा ग्रीन वाली ऊन से पूरा कंप्लीट हो गया। अब हम इसमें जो हमारे पास है ना, जो छोटे-छोटे वो मैंने धागे उनके ना टुकड़े लिए हुए थे, उनसे हम हम इसमें आके बनाएंगे। तो उसमें बनाने के लिए हमें ना पहले मैं रेड वाला ले लेती हूँ। ये देखिए, ये इतना छोटा सा ही टुकड़ा था मेरे पास, तो मैंने वो ही यूज़ कर रही हूँ इसमें। ये देखिए, इसे हम पहले ना नोट लगा लेंगे इसमें। नॉट लगाने के बाद ये देखिए, ये जो हमने चार डबल क्रोशिया लिए थे ना, और जो ये शुरू में दो चैन थी उसमें डाल के हम इसे यहाँ पे जॉइंट करेंगे इस तरह से। और ये जॉइंट करने के बाद एक दो, दो चैन ले ली हमने, फिर ये फंदा क्रोशिया के ऊपर लिया और यहीं पे डाल के, ये देखिए पीछे का धागा हटा देती हूँ, एक बार फंदा क्रोशिया के ऊपर लिया, फिर हमने ये इस तरह से फिर डाला, ये दो बार क्रोशे के ऊपर हो गया, फिर हमने फंदा लिया, फिर से डाला, ये तीन बार क्रोशे के ऊपर और ये चार बार, और अब हम इन सभी को एक साथ इस तरह से निकाल लेंगे। ये देखिए, अब हम अगले वाले जो ये एक चैन थी ना इसमें डालेंगे, इसमें भी एक बार फंदा क्रोशे के ऊपर, दो बार, ये तीन बार और ये चार बार, और सबको हम एक साथ इस तरह से निकाल लेंगे। तो ऐसे ही देखिए, ये अगली चैन में डालेंगे, एक बार फंदा क्रोशे के ऊपर, दो, ये तीन और ये चार, एक मिनट, ये पाँच हो गए थे, और इन सबको हम एक साथ इस तरह से निकाल देंगे। ये देखिए, फिर आगे वाले में जाएंगे और इसमें भी हम फंदे को इसी तरह से चार बार क्रोशे के ऊपर लेंगे और सभी को एक साथ निकाल देंगे। ये देखिए इस तरह से। फिर ये जो लास्ट वाली जो चैन थी ना, इसमें डाल के हम इसमें भी इसी तरह से पफ लेंगे हम। ये देखिए फंदा खींच के क्रोशे के ऊपर ये तीन बार हो गया और ये चार बार। अब हम इन सभी को एक साथ इस तरह से निकाल देंगे। तो जो ये हमारे टोटल पफ हुए हैं वो एक, दो, तीन, चार, पाँच, ये हमारे पांच पफ हुए हैं। तो ये जो हमने शुरू में दो चैन ली थी ना, ये उसमें डाल के ऐसे क्रोशे को डालेंगे और ये फंदा लेंगे और इसे इस तरह से खींच के जॉइंट कर देंगे। तो ये देखिए हमारा ये गोल हो गया है। ये देखिए, अब हम यहाँ पे एक, दो, दो चैन ली और दो चैन लेने के बाद देखिए ये जो पफ के ऊपर वाला फंदा है, ये देखिए ये जो ये हमने पफ बनाया था ना, इसके ऊपर वाला जो फंदा है ये हम यहाँ पे डालेंगे, एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर हम यहाँ पे एक, दो, तीन, चार, चार चैन ली और ये जो हमारी चैन और डबल क्रोशिया के बीच में जगह है यहाँ पे डाल के सिंपल क्रोशिया से इसे जॉइंट कर दिया। फिर हम आगे जो दोनों पफ के बीच में जगह थी ना, वहाँ पे एक डबल क्रोशिया बनाएंगे।
फिर हम यहाँ पे ना चार चैन लेंगे और ये देखिए इसी डबल क्रोशिया के बीच में डाल के इसे इस तरह से जॉइंट कर देंगे। फिर हम आगे वाला जो डबल क्रोशिया बनाएंगे ये पफ के ऊपर बनाएंगे। तो इसमें हमें ये ध्यान रखना है, एक डबल क्रोशिया हमें पफ के ऊपर बनाना है, एक डबल क्रोशिया हमें ना दोनों पफ के बीच में बनाना है। तो इसी तरह से हमें ना यहाँ पे बनाते जा रहे हैं। तो ये देखिए इस तरह से पहले एक डबल क्रोशिया बनाओ, चार चैन लो और उसके वहीं पे डाल के इसे जॉइंट कर लो। तो इसी तरह से है ना ये हम पूरे में बना लेंगे। ये देखिए ये पूरे में हमने बना लिया है। ये पांच पफ थे तो इनके ऊपर हमारे ये दस डबल क्रोशिया बने हैं। एक पाँच तो हमारे पफ के ऊपर और पाँच है ना पफ के बराबर में। देखिए यहाँ पे देखिए दोनों पफ के बीच में डाल के ना एक डबल क्रोशिया इस तरह से बनाएंगे। ये लास्ट वाला बचा हुआ था। फिर हम चार चैन लेंगे और इसके ये देखिए डबल क्रोशिया में इस तरह से डाल के हम यहाँ पे इसे छोटा सा एक कंगूरा बना लेंगे। ये हमारे पूरे हो गए। अब हमने शुरू में जहाँ पे दो चैन ली थी वहाँ पे डाल के इसे हम जॉइंट कर देंगे। ये देखिए अब हम यहाँ पे एक चैन से इसे यहाँ पे खींच देंगे और यहीं पे ये ऊन कट कर देंगे। तो ये हमारा देखिए फूल बन के तैयार हो गया है। ये देखिए ये हमारा फूल बन के तैयार हो गया है। ऐसे ही हम अब देखिए ये बीच वाला हम छोड़ेंगे और ये yellow color वाले ऊन लेंगे और इसके भी हम जो हमने दो चैन ली थी उसके पास ही इसे इस तरह से नोट लगा के जॉइंट करेंगे। और यहाँ पे हमें ना दो चैन लेके एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो आप इसमें याद रखना जो हमें ना ये फूल बनाने हैं वो जो हमने जहाँ पे चार चार डबल क्रोशिया बनाए थे ना वहाँ पे है ना बनाने हैं। तो ये देखिए ये हमने ना पफ जैसे हम चार बार फंदे को क्रोशिया के ऊपर ले रहे हैं, एक पफ बना लिया, फिर आगे वाली उस पर डाला और उसमें भी हमने एक बार क्रोशिया के ऊपर लिया, ये दो बार, ये तीन और ये चार, और सभी को हमने एक साथ निकाल दिया। तो इसमें भी हमें ना पांच पफ बना लेंगे, जैसे हमने रेड वाले में बनाए थे ना पांच पफ, ऐसे ही हम यहाँ पे भी पांच बना लेंगे। ये देखिए एक दो तीन चार पाँच, पाँच हो गए। अब हम देखिए फिर हम पीछे वाला जो ये दो चैन थी इस वाले फंदे में डालेंगे इस तरह से और यहाँ पे इसे खींच लेंगे। ये गोल हो गया हमारा। अब हम यहाँ पे ना दो चैन लेंगे, दो, दो चैन हो गई और ये देखिए पफ के ऊपर देखिए यहाँ पे डाल के हम एक डबल क्रोशिया बनाएंगे, जैसे हमने ना पहले वाले फूल में बनाया है ना सेम वैसे ही। अब हम चार चैन लेंगे और चार चैन लेके देखिए इनके दोनों के बीच में डाल के इसे सिंपल क्रोशिया से जॉइंट कर देंगे और ये कंगूरा बना देंगे। फिर हम जो अगले वाला लेंगे वो हम दोनों पफ के बीच में लेंगे।
ये देखिए मैं दिखा दूँ, ये देखिए वो हमने बीच में बना लिया, तो ये हमने पफ के ऊपर लिया है। तो एक डबल क्रोशिया पफ के ऊपर बनाना है और एक दोनों पफ के बीच में बनाना है। तो इसी तरह से जैसे हमने है ना ये बनाया है, ऐसे ही बना के हमें ना पूरा ये फूल कंप्लीट करेंगे। देखिए इस तरह से जैसे हमने ये बनाया था ना, सेम वैसे ही हम yellow से भी बना लेंगे। और आगे भी देखिए इसमें और फिर इस वाले में बनाएंगे, जैसे इसमें, इसमें और इस वाले में, ऐसे ही हमें ना पूरे में ये बना लेंगे अलग-अलग color से। एक मिनट, मेरे ये रेड वाला धागा इसमें उलझ गया। देखिए ये पूरे में बना के ना सभी में एक एक है ना फूल बना लेंगे और ये पूरा बना के फिर मैं आपको दिखाती हूँ कि ये ना किस तरह का लगता है। और ये ना आपको देखने से भी समझ आ गया होगा ये कितना आसान है। और ये देखिए कुछ इस तरह का है ना हमने पूरा बनाया है। इसमें छोटे-छोटे जितने भी मेरे पास धागे पड़े हुए थे उनके, उन सबसे हमने ये बना दिया है। तो ये देखिए कितनी आसान सी है ना तोरण। मेरी एक सब्सक्राइबर हैं सरिता जी, उन्होंने है ना मुझे ये रिक्वेस्ट की थी कि मैं कोई ऐसी तोरण बनाऊं जो ज़्यादा लंबी ना हो और है ना दरवाजे पे लगी हुई छोटी सी हो और अच्छी लगे। तो मैंने ना ये बनाई है। अगर आप इसको और बड़ा बनाना चाहते हैं या इसमें और बड़ा देखना चाहते हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट करिए, तो मैं ना इसी में बड़ी भी बना दूँगी। तो चलिए आपको ये कैसी लगी मुझे ना कमेंट करके ज़रूर बताना। और हाँ, अगर आपको ये पसंद आया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलना। तो चलिए मिलते हैं कल एक नई वीडियो के साथ जिसमें कुछ अलग ही देखने को मिलेगा। Bye and thanks for watching.